साथियों, Andaman एक ऐसी धरती है जहां पानी, प्रकृति, पर्यावरण, पुरुषार्थ, पराक्रम, परंपरा, पर्यटन, प्रबोधन और प्रेरणा सब कुछ है। देश में ऐसा कौन होगा जिसका मन Andaman आने का नहीं करता है। Andaman का सामर्थ्य बहुत बड़ा है, यहां पर अथाह अवसर है। हमें इन अवसरों को पहचानना है, हमें इस सामर्थ्य को जानना है। बीते आठ वर्षों में देश ने इस दिशा में लगातार प्रयास किए हैं। कोरोना के झटकों के बाद भी पर्यटन क्षेत्र में अब इन प्रयासों के परिणाम दिखाई देने लगे हैं। 2014 में देश भर से जितने पर्यटक Andaman आते थे, 2022 में उससे करीब करीब दो गुने लोग यहां आए हैं। यानी पर्यटकों की संख्या दो गुनी हुई है, तो पर्यटन से जुड़े रोजगार और आय भी बढ़े हैं। इसके साथ ही एक और बड़ा बदलाव बीते वर्षों में हुआ है। पहले लोग केवल प्राकृतिक सौंदर्य के बारे में, यहां के बीचेस के बारे में सोचकर Andaman आते थे, लेकिन अब इस पहचान को भी विस्तार मिल रहा है। अब Andaman से जुड़े स्वाधीनता इतिहास को लेकर भी उत्सुकता बढ़ रही है। अब लोग इतिहास को जानने और जीने के लिए भी यहां आ रहे हैं। साथ ही Andaman Nicobar के द्वीप हमारी समृद्ध आदिवासी परंपरा की धरती भी रहे हैं। अपनी विरासत पर गर्व की भावना इस परंपरा के लिए भी आकर्षण पैदा कर रही है। हम netajisubhaschandrabose से जुड़ी स्मारक और सेना के शौर्य को सम्मान देशवासियों में यहां आने के लिए नई उत्सुकता पैदा करेगा। आने वाले समय में यहां पर्यटन के और भी असीम अवसर पैदा होंगे।